नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ 8564880530,9696066089,7523864455 यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WHATSAPP कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study for exams में। दोस्तों, UPPSC APS के लिए हम लोग sports के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, UPSC APS, RO, RO, BO सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप जुड़ना चाहते हैं तो यह दिए गए नंबर है, इस पर कॉल या WHATSAPP करके जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। sports book and author, खिलाड़ियों के जो ऑटोबायोग्राफी है और साथ में कुछ इंपॉर्टेंट पुस्तकें, उनको हम लोग इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे। गोल जो ऑटोबायोग्राफी है, जो जीवनी है, वह मेजर ध्यानचंद जी की जीवनी है। मेजर ध्यानचंद की जो जीवनी है उसका नाम गोल है। और मेजर ध्यानचंद जो है यह हॉकी के प्लेयर रहे हैं, हॉकी के प्लेयर रहे हैं। द गोल्डन हैट्रिक जो ऑटोबायोग्राफी है यह बलवीर सिंह की है, the golden hat trick. My side जो ऑटोबायोग्राफी है वह इंग्लैंड के सुपरस्टार फुटबॉल खिलाड़ी डेविड बेकहैम की है। माई साइड आप लोगों ने काफ़ी चर्चा में देखा होगा। डेविड बेकहैम जो है यह आईसीसी का जो वर्ल्ड कप खेला गया है उसमें इन्होंने प्रतिभाग भी लिया था और इन्हें बुलाया गया था स्पेशली, जो काफ़ी चर्चा में रहे थे डेविड बेकहैम। इनकी जो ऑटोबायोग्राफी का नाम हुआ आपका माई साइड है। गोल्डन गर्ल, गर्ल जो ऑटोबायोग्राफी है ये पीटी उषा की है। पीटी उषा जो, जो जीवनी है उसका नाम गोल्डन गर्ल है। इन्हें पयोली एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। तो पयोली एक्सप्रेस जो है वह पीटी उषा जी को कहा जाता है। My best games of chess जो ऑटोबायोग्राफी है वो विश्वनाथन आनंद जी की है, जो एक चेस प्लेयर रहे हैं। Idols, sunny days, one day wonders, run and ruiners, ये सभी जो रुइंस है, जो पुस्तकें हैं, idols, sunny days, one day wonders, run and ruins जो पुस्तक है, इसके लेखक सुनील गावस्कर हैं, जिन्हें लिटिल मास्टर ब्लास्टर कहा जाता है, Sunil Gavaskar. How I play golf जो ऑटोबायोग्राफी है यह टाइगर वुड्स की है। टाइगर वुड्स की जो बायोग्राफी का नाम हुआ आपका हाउ आई प्ले गोल्फ है। यह एक गोल्फ के गोल्फ प्लेयर है टाइगर वुड्स।
क्रिकेट माई स्टाइल जो ऑटोबायोग्राफी है यह कपिल देव की है और कपिल देव जी उन्नीस सौ तिरासी जो वर्ल्ड कप हुआ था उसके कप्तान रहे थे, जिन्होंने फाइनल में एक सौ पचहत्तर रन की जो है पारी खेली थी। क्रिकेट माई स्टाइल यह कपिल देव की ऑटोबायोग्राफी है। सचिन तेंदुलकर जो ऑटोबायोग्राफी का नाम है वह प्लेइंग इट माई वे है। Playing it my way Sachin Tendulkar की ऑटोबायोग्राफी है। A century is not enough जो पुस्तक है यह सौरव गांगुली द्वारा लिखी गई है। सौरव गांगुली ने जो है a century is not enough जो है लिखी है पुस्तक सौरव गांगुली ने। नो स्पिन जो है यह ऑस्ट्रेलिया की स्पिनर शेन वार्न की ऑटोबायोग्राफी है। No spin, sorry no spin जो ऑटोबायोग्राफी है यह शेन वार्न की है और यह आपके ऑस्ट्रेलिया के पूर्व जो है स्पिनर रहे हैं शेन वार्न, इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम नो स्पिन है। The test of my life from cricket to cancer and back यह युवराज सिंह की ऑटोबायोग्राफी है। 281 एंड बियॉन्ड जो पुस्तक लिखी गई है यह बी वी एस लक्ष्मण द्वारा लिखी गई है। 281 एंड बियॉन्ड जो पुस्तक है ये बी वी एस लक्ष्मण द्वारा लिखी गई है और ये जो पारी खेली गई थी वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इनकी टेस्ट में पारी खेली गई थी वी वी एस लक्ष्मण द्वारा। इम्परफेक्ट, इम्परफेक्ट जो पुस्तक है यह वर्तमान जो कमेंटेटर संजय मांजरेकर क्रिकेट में उनकी पुस्तक है। इम्परफेक्ट संजय मांजरेकर की पुस्तक है। Six machine I don't like cricket I love it जो पुस्तक है यह क्रिस गेल द्वारा लिखी गई है और क्रिस गेल जो है यह वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर हैं। एज अगेंस्ट ऑड्स जो पुस्तक है यह टेनिस प्लेयर सानिया मिर्जा की ऑटोबायोग्राफी है। एज अगेंस्ट ऑड्स। अनब्रेकेबल जो है यह मैरी कॉम की ऑटोबायोग्राफी है। अनब्रेकेबल जो है यह ऑटोबायोग्राफी मैरी कॉम की है और मैरी कॉम एक मुक्केबाज हैं। तो इस प्रकार जो है खिलाड़ियों संबंधी जो पुस्तकें उनकी बायोग्राफी है उनको हम लोग कवर कर लिए हैं। हम लोग अभी हाल ही में जो आयोजित किया गया था पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023, उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को कवर करेंगे। 2023 में जो है पुरुष क्रिकेट विश्व कप का तेरहवां संस्करण आयोजित किया गया था और इसकी जो मेज़बानी है वो अपना भारत देश ने इसकी मेज़बानी किया था। इसमें कुल जो है 10 टीमों ने प्रतिभाग लिया था। इससे पूर्व जो है भारत ने अब तक टोटल दो बार पुरुष क्रिकेट विश्व कप का विजेता रहा है। पहली बार उन्नीस सौ तिरासी में जिसके कप्तान कपिल देव जी थे और 2011 में जो कप्तान भारतीय टीम के थे वह एम एस धोनी थे। और भारत जो है दो बार पुरुष क्रिकेट विश्व कप को जीत चुका है। और जो फाइनल खेला गया था 2023 का वो भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य खेला गया था, जिसमें जो है ऑस्ट्रेलिया जो है जीत दर्ज कर लिए थे। इसमें सबसे पहला जो मुकाबला खेला गया था क्रिकेट वर्ल्ड कप का वह इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के मध्य खेला गया था। सबसे पहला जो मुकाबला है यह थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहता है, इसको नोट कर लीजिए आप लोग। इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के मध्य खेला गया था। और 2019 का जो विश्व कप खेला गया था वह इन्हीं दोनों के मध्य खेला गया था, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के मध्य, जिसमें इंग्लैंड जो है विजयी रहता है और न्यूजीलैंड जो पराजित रहता है।
और 2023 में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर अपना छठा एक दिवसीय विश्व कप का खिताब जो है वो जीत लिया है। तो अब तक ऑस्ट्रेलियन टोटल जो है छः विश्व कप जीत चुका है, भारत ने दो बार जीता है। और फाइनल में जो है प्लेयर ऑफ द मैच का जो खिताब है वह ट्रेविस हेड ने जीता था। ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज हैं ट्रेविस हेड, इन्हें प्लेयर ऑफ द मैच का खिताब दिया गया फाइनल में। टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन जो बनाए हैं वो विराट कोहली बनाए, टोटल सात सौ पैंसठ रन बनाए थे। और यही कारण है टूर्नामेंट का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी भी विराट कोहली को चुना गया है। मैन ऑफ द मैच जो चुने गए ट्रेविस हेड चुने गए थे। ट्रेविस हेड जो है वो मैन ऑफ द मैच चुने गए थे। और पूरे टूर्नामेंट में सबसे अधिक जो विकेट लिए थे वो भारतीय गेंदबाज मोहम्मद शमी द्वारा लिए गए थे। टोटल चौबीस विकेट मोहम्मद शमी लिए थे। सबसे अधिक रन भी जो है भारतीय द्वारा बनाए गए विराट कोहली द्वारा सात सौ पैंसठ रन। वर्ल्ड कप का जो शुभंकर जो घोषित किया गया था वो ब्लेज और टोंग जो है इसको शुभंकर रूप में घोषित किया गया था। और पूरे टूर्नामेंट में सबसे अधिक शतक लगाया गया था वह डी क्विंटन डिकॉक द्वारा लगाया गया था। यह अफ्रीका के बल्लेबाज हैं जिन्होंने टोटल चार शतक लगाए थे। आईसीसी वर्ल्ड कप का जो फाइनल का आयोजन किया गया था वह नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद गुजरात में इसका आयोजन किया गया था। और इसमें जो है ऑस्ट्रेलिया विजयी रहता है और भारत जो है पराजित होता है। आईसीसी क्रिकेट विश्व कप का जो पहला संस्करण आयोजित किया गया था वह वर्ष 1975 में इसका पहला संस्करण आयोजित किया गया था और पहले संस्करण को वेस्ट इंडीज ने जीता था। तो इस प्रकार जो है आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 इंपॉर्टेंट जितने भी फैक्ट थे हम लोग उसको कवर कर लिए हैं। इससे पूर्व फीफा विश्व कप जो कतर 2022 में आयोजित किया गया था वह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अर्जेंटीना ने जो है 2022 में फीफा विश्व कप का जो खिताब है वह फ्रांस को हराकर जीता था। तो फ्रांस जो है वह उपविजेता रहा है और अर्जेंटीना जो है वह विजेता रहा है। और फीफा विश्व कप जो आयोजित किया जाता है वो प्रत्येक चार साल चार साल के अंतराल पर इसका आयोजन किया जाता है। और पहली बार फीफा विश्व कप जो आयोजित किया गया था वर्ष 1930 में उरुग्वे में आयोजित किया गया था और मेजबान देश जो है वो विजयी रहता है और उरुग्वे जो आपका विजयी रहता है। अगला जो विश्व कप होगा 2022 में कतर में हुआ था, 2026 में होगा चार साल बाद, वह तीन देश जो है इसके संयुक्त मेजबान रहेंगे जिनमें आपका यूएस, कनाडा और मैक्सिको रहेंगे। तो चार तीन देश जो है फीफा वर्ल्ड कप 2026 की संयुक्त मेजबानी करेंगे। फीफा का मुख्यालय वर्तमान में ज्यूरिख जो स्विट्जरलैंड में स्थित है, यहाँ पर इसका मुख्यालय है। और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं वो जियानी इन्फेंटिनो जो है वर्तमान में फीफा के अध्यक्ष हैं। तो 2026 का जो फीफा होगा वह यूएस, कनाडा और मैक्सिको संयुक्त रूप से होगा। और 2022 का कतर में आयोजित किया गया था जिसे जिसमें अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराकर खिताब को जीत लिया था। 2023 में फीफा महिला विश्व कप का आयोजन किया गया था और यह इसका नौवां संस्करण आयोजित किया गया था। और इसका जो आयोजन है वो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में इसका आयोजन किया गया है। फाइनल का जो मैच है वो ऑस्ट्रेलिया के सिडनी स्टेडियम में खेला गया था और फाइनल में स्पेन ने इंग्लैंड को एक शून्य से हराकर जो है 2023 फीफा महिला विश्व कप को जीत लिया है। तो इसमें जो है विजेता स्पेन रहा है और उप विजेता आपका इंग्लैंड रहा है। इसमें कुछ अवार्ड्स इंपॉर्टेंट होते हैं। गोल्डन ग्लव जो अवार्ड है वह मैरी ईयरप्स को दिया गया है और ये आपके इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। और गोल्डन बूट का जो खिताब है वह हिनाता मियाजावा को दिया गया है, जो जापान खिलाड़ी हैं। और यह जो है टूर्नामेंट में सर्वाधिक पाँच गोल करने के लिए इन्हें जो है गोल्डन बूट का अवार्ड दिया गया है और ये आपके जापान खिलाड़ी हैं। और गोल्डन बॉल का जो खिताब है वह एटाना बोनमती को दिया गया है और ये स्पेन के खिलाड़ी हैं। इस प्रकार जो है 2023 फीफा महिला विश्व कप से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे हम लोग उसको कवर कर लिए हैं। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद, जय भारत।